दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Golden Pathshala में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में कक्षा आठ के विद्यार्थियों के लिए विषय सामाजिक विज्ञान का संपूर्ण प्रश्न पत्र हल करेंगे। प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हमने लिया है सी आर कोड का प्रश्न पत्र। अगर आपके विद्यालय में इस कोड का प्रश्न पत्र आता है तो आप इसको ज़रूर तैयार करके जाएँ, अदरवाइज आप सभी लोग इस पेपर को एक मॉडल पेपर की तरह तैयार करें। इसमें आए हुए सभी प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं और आपकी परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आने के चांस हैं। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को और प्रश्न पत्र को हल करते हैं। सबसे पहले खंड का दिया गया है जिसमें इतिहास के प्रश्नों का समावेश किया गया है। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों में सही विकल्प का चयन कीजिए। का प्रश्न है, भारत स्वतंत्र हुआ चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस या छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। तो आप सभी को ये तीनों डेटों के बारे में पता होगा, जिसमें आपका बा आंसर जो है वो सही है। बा ऑप्शन पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा देश स्वतंत्र हुआ था, आज़ाद हुआ था। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारतीय संविधान लागू हुआ था और चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान देश आज़ाद हुआ था। तो आप ध्यान रखेंगे जो इस प्रश्न का उत्तर सही है वो आपका बा ऑप्शन हो जाएगा। खा प्रश्न है, फॉरवर्ड ब्लॉक का संबंध है राम मनोहर लोहिया से, अरुणा आसफ अली से, जयप्रकाश नारायण से या सुभाष चंद्र बोस से। तो सही ऑप्शन बच्चों है द ऑप्शन, सुभाष चंद्र बोस का संबंध है फॉरवर्ड ब्लॉक से। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन दो नंबर, अतिलघुत्तरीय प्रश्न इसमें दिया गया है। पहला प्रश्न है, ज्योतिबा फूले ने किस समाज का गठन किया था? तो ज्योतिबा फूले ने सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी या गठन किया था। तो ये लिख देना है आपको सत्य शोधक समाज, सत्य शोधक समाज आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन खा नंबर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना में अग्रणी भूमिका किस अधिकारी की रही? तो ये बच्चों थे ए ओ ह्यूम। आपको लिखना है ए ओ और ह्यूम, ऐसे आपको लिख देना है, इसका आपका पूरा एक अंक मिल जाएगा। गा प्रश्न है, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को कौन सी घटना घटी थी? तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ये आप लिख दीजिएगा। घा प्रश्न है, सत्याग्रह वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो सत्याग्रह करने वाले पहले व्यक्ति थे महात्मा गांधी। अंगा नंबर क्वेश्चन है, लौह पुरुष किसे कहा जाता है? तो लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। आप सुन करके, लिख करके और याद कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर तीन है जिसमें आपको सोलह अंक मिलेंगे और इसमें चार प्रश्न पूछे गए हैं, इनको आपको तैयार करना है। का प्रश्न है, शरणार्थियों की समस्या क्या थी? खा प्रश्न है, अंग्रेज भारत छोड़ने के लिए क्यों विवश हुए? किन्हीं तीन कारणों का उल्लेख कीजिए। होम रूल लीग स्थापित करने का क्या उद्देश्य था? दिव्यांगता के कारणों पर प्रकाश डालिए। तो चार चार अंक में आपको जो है प्रश्न दिए गए हैं, लघुत्तरीय प्रश्न है, कम से कम आधे पेज से अधिक आपको लिखना है। चौथा प्रश्न दिया गया है कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, कोई दो प्रश्न यहाँ से हल करना है, तीन प्रश्न दिए गए हैं।
का प्रश्न है, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत में कौन कौन सी तत्कालीन समस्याएँ थीं, इनका समाधान किस प्रकार किया गया। खा प्रश्न है 1935 ईस्वी के अधिनियम के अंतर्गत प्रांतों की सरकार क्यों गठित की गई थी। और गा प्रश्न है, नागरिक सुरक्षा संगठन का क्या उद्देश्य है। तो इसमें से कोई दो प्रश्नों को हल करना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर पाँच नंबर, मिलान कीजिए। आठ नंबर यहाँ से आपको मिलेंगे। लकड़ी को मिला दीजिए ठोस। लकड़ी क्या है, एक ठोस ईंधन होता है और पेट्रोल जो है ये द्रव्य होता है, द्रव होता है। एलपीजी जो है आपकी गैस होती है और मैग्नीशियम या धातु है। तो इस प्रकार से आप मिला देंगे तो आपको आठ अंक पूरे मिल जाएंगे। छठा नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। दो दो अंक में दो क्वेश्चन है। नागरिक सुरक्षा संगठन प्राकृतिक आपदाओं के समय राहत कार्य में सहयोग करता है। यहाँ पे आपको लिखना है राहत। खा दिया गया है, पेट्रोल से लगी आग को यंत्र से बुझाया जाता है। तो यहाँ पर आपको लिखना है फोम टाइप अग्निशामक यंत्र। थोड़ा सा बड़ा है तो आप सुन के लिख लीजिएगा, फोम टाइप अग्निशामक यंत्र। तो फोम टाइप हमने लिख दिया है, आपको अग्निशामक यंत्र लिखना है। तो इसमें लिख दीजिएगा फोम टाइप अग्निशामक यंत्र से बुझाया जाता है। इसके बाद खंड खा है भूगोल। पहला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए पाँच अंक के लिए। आपदा पुनर्वास आपदा के उपरांत की अवस्था है, यहाँ पर आपको लिखना है उपरांत। खा है सुनामी जापानी भाषा का शब्द है। तो सुनामी किस भाषा का शब्द है, जापानी भाषा का शब्द है। तो यहाँ पर जापानी भरना था, गलत टाइप हो गया तो आप इसको याद कर लेंगे। सुनामी क्या है, जापानी भाषा का शब्द है। दूसरा प्रश्न है, सही जोड़े बनाइए। कराची, तो कराची को जापान पाकिस्तान से मिला दीजिए। यांगून को आप जो है म्यांमार से मिला दीजिए। काठमांडू को आप जो है नेपाल से मिला दीजिए। ढाका ये बांग्लादेश की राजधानी है। जकार्ता इंडोनेशिया से मिला दीजिए। तो ये आपके हो गए देश और उनकी राजधानी। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर तीन, कारण बताइए। मानसूनी प्रदेश में जनसंख्या अधिक निवास करती है, इसका क्या कारण है। खा प्रश्न है, घास प्रदेश में दुग्ध व्यवसाय क्यों विकसित होता है, तो इनके कारण आपको बताना है। चौथा प्रश्न है, सही के लिए सही व गलत के लिए गलत का निशान लगाइए, चार अंक। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सबसे कम है, ये गलत जवाब है या गलत कथन है। औद्योगिक नगरों एवं महानगरों में अधिक जनसंख्या रहती है, ये सही कथन है। भारत में जनसंख्या का वितरण समान है, ये गलत है, क्योंकि भारत में जनसंख्या वितरण जो है असमान पाया जाता है। घा है, अधिक जनसंख्या पर्यावरण को प्रभावित करती है, तो ये आपका जो है सही हो जाएगा। पर्यावरण को प्रभावित करती है क्योंकि जनसंख्या अधिक होगी तो प्रदूषण बढ़ेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ से आपको तीस अंक मिलेंगे और पांचों प्रश्नों के उत्तर देना है। बादल फटने से क्या समझते हैं? प्रदेश में बाढ़ और सूखा पड़ता है क्यों? महाद्वीपीय जलवायु की क्या विशेषता होती है? उत्तर प्रदेश की कृषि एवं पशुपालन की दृष्टि से एक संपन्न राज्य है क्यों? बढ़ती हुई जनसंख्या से हम किस तरह प्रभावित होते हैं? तो इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको याद कर लेने हैं। और बाकी जो मिलान, रिक्त स्थान और सही गलत के निशान है, ये हमने आप सभी को बता दिया है। बाकी शेष काम आपको करना है। अगर आपके विद्यालय में सी आर कोड का प्रश्न पत्र आता है तो आप इसको ज़रूर तैयार करके जाएं। इसके अलावा आप सभी लोग हमारे प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं, कक्षा आठ की पेपर वाली प्लेलिस्ट, जिसमें आपको ओल्ड पेपर बहुत सारे मिल जाएंगे, तो उनको भी आप प्रैक्टिस कर लें। जो क्वेश्चन आपको नहीं आता है उसको ज़रूर तैयार करके जाएं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।